गंदे मुंह के साथ आज की सुबह में आप सभी का स्वागत है। हो चुके सुबह के साथ और मैं नकली एक्टिंग करता हुआ, क्योंकि उठा मैं असली हूँ इसीलिए मुंह ऐसा ही दिखेगा। उसके बाद मैं निकलता हूँ घर से बाहर, जो कि मुझे जाना होता है मेरी जंक फूड दुकान पे, जो कि मेरी छोटी मोटी सी दुकान है नाश्ते की, उसकी दुकान पे जाता हूँ मैं। और जाते जाते रास्ते में मुझे मिल जाता है ये मौला अली दरगाह की दीवार, इसे मैं चूमता हूँ साइड से और मैं यहाँ से निकल के पहुँचता हूँ सीधा अपनी दुकान पर। दुकान पे पहुँचता हूँ तो देखता हूँ कि सब लोग काम कर रहे होते, खाला है और ये मेरी बड़ी खाला है, छोटी खाला, सभी लोग यहाँ पे रहते हैं। और मैं खाला को कैमरा दिखाता हूँ और मुस्कुराता हूँ कि कैमरा कैसा है। और इस तरफ पकती रहती है रोटियाँ, जो कि एकदम स्लो तवे पे पकती है और चपटी चपटी रोटियाँ पक रही है क्योंकि ताकत ज़्यादा लग रही है लगता। काम होने के बाद मैं घर पर आता हूँ और जुम्मा का टाइम होता रहता है और मैं घर आपको दिखा रहा हूँ और मैं नहा धो के तैयार हो चुका हूँ क्योंकि आज जुम्मा है और जुम्मे की नमाज़ भी अदा करना है। और मैं कैसा दिख रहा हूँ आप लोगों को दिखा रहा हूँ और मुस्कुरा रहा हूँ, फील्स कर रहा हूँ कि मतलब मैं भी एक हैंडसम लड़का हूँ। आज तक तो नहीं सोचा करता था, लेकिन अब ऐसा सोचने लगा हूँ कि मैं भी बहुत हैंडसम लड़का हूँ। मैं हैंडसम हूँ कि नहीं आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हो। और मेरा जाने का टाइम हो रहा है और मैं बाहर निकलता हूँ। बाहर निकल के मैं जाने लगता हूँ बाहर रोड की तरफ, क्योंकि मेरा दोस्त आने वाला था मुझे लेके जाने के लिए, क्योंकि जुम्मा हम लोग साथ में पढ़ते हैं। और रोड पे मैं जैसे पहुँचता हूँ देखता हूँ कि लेफ़्ट और राइट कुछ भी नहीं है, वो आया ही नहीं था। मैं उसे फ़ोन भी कर चुका था कि भाई मैं बाहर आ चुका हूँ तू आ जा, और वो आया नहीं होता है। उसके बाद काफ़ी इंतज़ार करता हूँ और इंतज़ार के बाद भाई साहब आ जाते हैं और हम लोग बाइक पे बैठ के निकल जाते हैं मस्जिद की ओर। मस्जिद के तरफ पहुँचने से पहले इतना सारा हम लोगों को ट्रैफिक मिलता है। हम लोग सोचते हैं कि लेट फास्ट ना हो जाए, क्योंकि भाई ऑलरेडी लेट हो चुके थे। कैसे कैसे करके हम लोग आगे बढ़ते हैं, रोड पे हम लोग पहुँचते हैं मेन रोड पे, और फटाफट हम लोग निकलते हैं अपनी मस्जिद की ओर, जहाँ पे हमें नमाज़ पढ़नी है। और ये मस्जिद तारवाड़ी कब्रिस्तान के अंदर है, जहाँ की मैं अभी जा रहा हूँ। बाहर निकलने के बाद, नमाज़ ख़त्म होने के बाद मैं पहुँचता हूँ चाय की दुकान पे और हम लोग चाय पीते रहते हैं। चाय पीते पीते आप लोगों को कुछ बताना चाहता हूँ, अब गौर से मेरी बातें सुनिए।
चप्पल का भी दासा
दो महीने में दूसरी बार Chappal Chori Ho Gayi भाई की। गाली देता है, रुक जा, अभी घर पे बैठता हूँ वीडियो। चप्पल चोरी होने का दुख भाई को बहुत होता है, क्योंकि चप्पल सात सौ रुपये की ली हुई थी और वो भी बीस दिन ही हुआ था नई चप्पल लेके, क्योंकि इससे पहले भी एक चप्पल चोरी हो चुकी थी। भाई रेगुलर यूज़ करने के लिए सात सौ रुपये की चप्पल पहनते हैं, बताओ। और अब हम पहुँचे शोरूम में, जहाँ पे हमको बाइक लेना है भाई के लिए, भाई का बर्थडे नज़दीक आ रहा है। उसके बाद शोरूम में भाव दाव करने के बाद हम लोग बाहर निकलते हैं। भाई किक मारने के लिए मेरी चप्पल पहनते हैं, एक साइड वो चप्पल पहनी हुई है और एक साइड बिना चप्पल के, जिसको देखकर मैं काफ़ी हंसता हूँ और अपनी चप्पल पहनता हूँ। उसके बाद हम बैठते हैं बाइक पे, बाइक पे बैठ के निकलते हैं भांजे को लेने के लिए, जो कि भाई के हैं और मेरे भी भांजे लगते हैं। तो हम लोग जाते हैं अपने भांजे को लेने के लिए माटुंगा। पहली बार भांजे को हम लोग स्कूल लेने पहुँचते हैं और देखते हैं कि गेट काफ़ी, सभी गेट बंद है। इधर उधर देखने लगते हैं, घर पे फ़ोन लगाने लगते हैं कि भाई भांजा कौन से गेट से आने वाला है। उतने में फ़ोन पे पता चलता है कि भांजा तो घर पे आ चुका है, तुम लोग ऑलरेडी लेट हो चुके हो। पहली बार किसी को लाने का दुख ये होता है कि हमें पता ही नहीं रहता कि वो कितने बजे छूटने वाला है और कब जाने वाला है। उसके बाद हम लोग निकलते हैं बाइक पे अपने घर की ओर और, और निकल के फिर हम लोग जाते हैं फटाफट और ये खूबसूरत नज़ारे कैद करते हुए, क्योंकि बहुत सारी यादें यहाँ पे जुड़ी हुई है। यादें तो बहुत सारी ताज़ा हो गई थी। फिर हम लोग पहुँचते हैं घर पे, वो अपने घर पे, मैं अपने घर पे, और खाना लेता हूँ। मैं आप लोगों को खाना दिखा रहा हूँ। भूख काफ़ी लग चुकी थी। सवा चार बजे मैं घर पे पहुँचा हूँ, जो कि ये टाइम नहीं होता है खाना खाने का नॉर्मल डे। खाना खाने के बाद मैं घर पे आकर सो गया, क्योंकि मुझे बहुत नींद की ज़रूरत थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि काफ़ी दिनों से मैं रेस्ट नहीं किया वो दिन में, इसलिए मैं सो गया। सो के उठा हूँ मैं साढ़े छः बजे और जाके घर पे नाश्ता किया। और नाश्ता करने के बाद आके मैं ये एडिट कर रहा हूँ, आप लोगों से बात कर रहा हूँ, क्योंकि बात करना भी ज़रूरी है फेस टू फेस, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए मैं फेस टू फेस बात करके vlogging नहीं कर रहा हूँ। और सोचता हूँ कि ऐसे ही व्लॉग में बनाते रहो, क्योंकि आप लोगों को पसंद आ रहा है। पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज के व्लॉग के लिए फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, खुदा हाफिज़।